इस मुकाबले में आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का बेस्ट ऑप्शन कौन हो सकता है, साथ में ही चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। आप रुपए पाँच सौ का कैश प्राइज कैसे विन कर सकते हो, तो आप वीडियो को पूरी और ध्यान से देखते चलिएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर सबसे पहले वेन्यू के बारे में। दोस्तों कोविड के कारण इस मैच की वेन्यू चेंज हुई है, याद रखिएगा कोविड के कारण इस मैच की वेन्यू चेंज हुई है। पहले पुणे में हो रहा था, अब ब्रेबॉर्न स्टेडियम मुंबई में मुकाबला होने वाला है। दूसरी वीडियो बनानी पड़ रही है क्योंकि दोस्तों जो आ, पहले वीडियो बनाई थी उसमें पहले का वेन्यू था, इसलिए मैंने वो वीडियो अपलोड नहीं की। अब मैं दूसरी वीडियो आज सुबह बना रहा हूँ। तो आप यहाँ पर देखोगे कि टोटल तेरह मुकाबले खेले गए हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम छः मुकाबले और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए टीम सात मुकाबले विन किए हैं। दोस्तों ये रिकॉर्ड आपके लिए मैं बार बार बता चुका हूँ, आप ज़्यादा मत देखिएगा। आपको मैं इस TATAIPL2022 का रिकॉर्ड यहाँ पर दिखाता हूँ। आप देखोगे यहाँ पर TATAIPL2022 के टोटल सात मुकाबले खेले गए हैं। पहले बल्लेबाजी करते हुए टीम ने मुकाबले विन किए हैं चार और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए तीन मुकाबले विन किए हैं। एवरेज यदि यहाँ पर बात की जाए तो 189 निकल कर आता है। याद रखिएगा दोस्तों यहाँ पर एक काफ़ी अच्छी विकेट है बल्लेबाजी के लिए और हम आपके लिए आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर अपडेट करेंगे कि किस वेन्यू पर मुकाबला खेला जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, सॉरी वेन्यू ने किस विकेट पर मुकाबला खेला जा रहा है। दोस्तों आफ्टर टॉस ही पता चलता है कि कौन सी आ, दोस्तों पिच पर या विकेट पर मुकाबला खेला जा रहा है, तो वो आपके लिए आफ्टर टॉस में टेलीग्राम पर अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, लिंक आपके लिए टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद बात करें दोस्तों यहाँ पर पेस और स्पिनर स्पिनर का कंपैरिजन, तो पेस बॉलर ने यहाँ पर 53 विकेट निकाले हैं, वहीं स्पिनर ने आपके लिए पाँच विकेट निकाले हैं। और याद हो आपको लास्ट के मुकाबले में थर्टी फाइव विकेट निकाले हैं, लास्ट के मुकाबले में पांच विकेट युजवेंद्र चहल ने निकाले थे, वो इसी वेन्यू पर निकाले थे दोस्तों। तो याद रखिएगा आपके लिए विकेट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर जो दूसरा मुकाबला खेला गया था, यहाँ पर देखोगे आप सेकंड बल्लेबाजी करते हुए आराम से चेस कर लिया था चार विकेट से, और इस मुकाबले में पांच विकेट स्पिनर को और छह विकेट पेस बॉलर को मिली थी। उसके बाद जो सातवां मुकाबला यहाँ पर खेला गया था, दो सौ दस बनाए थे, दो सौ ग्यारह बनाकर दोस्तों एलएसजी ने चेस कर लिया था। यहाँ पर आठ विकेट पेस बॉलर और दो विकेट आप देखोगे स्पिनर के। उसके बाद जो ग्यारहवां मुकाबला यहाँ पर खेला गया, एक सौ अस्सी बनाए, चेन्नई यहाँ पर चेस नहीं कर पाई, मात्र एक सौ छब्बीस बना पाई और ग्यारह विकेट इसमें पेस बॉलर को और छह स्पिनर को, मतलब स्पिनर को भी अच्छे अमाउंट में यहाँ पर विकेट मिले हैं। इस बात को आपको याद रखना है। पेस बॉलर के विकेट निकालने का रीजन मैं आपके लिए बता चुका हूं कि पेस बॉलर के लिए ज़्यादा विकेट क्यों मिलते हैं, क्योंकि एक तो शुरुआत में गेंदबाजी करता है और दोस्तों डेथ ओवर में गेंदबाजी करता है, तो वहीं ज़्यादा चांसेज होते हैं दोस्तों विकेट मिलने के, और वहीं पर सबसे ज़्यादा चांस भी होते हैं दोस्तों रन खाने के। बॉलर वहाँ पर रन भी खा सकता है क्योंकि डेथ ओवर में ही बल्लेबाज हिटिंग करता है और शुरुआत में पावर प्ले चलता है तो वहां पर भी हिटिंग करता है। स्पिनर आपके लिए सिर्फ मिडल ओवर्स में गेंदबाजी करते हैं और कुछ ही मात्र स्पिनर ऐसे हैं जो एक या दो ओवर अपने डेथ ओवर में फेंकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये मुकाबला आपने देख लिया कि ग्यारह विकेट और छह विकेट। उसके बाद अगला सोलहवां मुकाबला हुआ था, यहाँ पर यदि आप देखोगे तो छह विकेट पेस बॉलर ने निकाले और चार विकेट यहाँ पर स्पिनर ने निकाल कर दिए। उन्नीसवां मुकाबला यहाँ पर देखोगे आप तो देखोगे सात विकेट पेस बॉलर ने और स्पिनर ने आठ विकेट। यहाँ पर स्पिनर थोड़े हावी रहे और देखोगे 215 बनाए थे दोस्तों और एक सौ इकहत्तर बना पाए थे। दोस्तों यदि आपने यहाँ पर गौर किया हो जो टीम पहले बल्लेबाजी करती अधिकतर 190 प्लस, जी हाँ दोस्तों 190 प्लस स्कोर बना लेती। यहाँ पर विनिंग टोटल किसी भी टोटल को नहीं कहा जा सकता, इसलिए विकेट तो अच्छी है ही बल्लेबाजी के लिए। तो उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों हमें कैप्टन वाइस कैप्टन भी हमारे ट्राई करना है कि आपके लिए कौन बेस्ट कैप्टन हो सकता है, वाइस कैप्टन हो सकता है विकेट के अकॉर्डिंग। आप प्लेयर की मेरिट पर लेकर मत चलिए, हम विकेट को भी थोड़ा खेलना पड़ेगा, याद रखिएगा। विकेट को तब तक हम नहीं खेलेंगे Dream11 में दोस्तों हम विन नहीं कर पाएंगे। हमारा टारगेट है ग्रैंड लीग में आपको कैसे ही ना कैसे नंबर वन लाना। अगला मैच देखोगे तो एक सौ निन्यानवे, एक सौ इक्यासी मुंबई में, हालांकि मुंबई तो अभी बहुत खराब फॉर्म में चल ही रही है। यहाँ पर देखोगे आप तो आठ विकेट पेस बॉलर ने और स्पिनर ने दो विकेट निकाले थे। अगला मुकाबला दो सौ सत्रह ऑलमोस्ट चेस हो गए थे, जी हाँ दोस्तों ऑलमोस्ट चेस हो गए थे, लेकिन लास्ट में जाकर थोड़ी सी गड़बड़ कोलकाता ने कर दी। तो यहाँ पर देखोगे कि स्पिनर ने आठ विकेट और पेस बॉलर ने छः विकेट निकाले। इसमें युजवेंद्र चहल के भी पाँच विकेट हैं, याद रखिएगा आप। अब देखोगे अब दोस्तों हम हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में, हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में बात करें तो टोटल 28 मुकाबले खेले गए हैं, पंजाब ने 15 मुकाबले और दिल्ली ने तेरह मुकाबले विन किए हैं। दोस्तों दोनों ही टीमें इस मुकाबले को विन करने में अपनी हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं, क्योंकि दोनों ही टीमों के लिए इंपॉर्टेंट मुकाबला है। लास्ट मुकाबले में मयंक अग्रवाल नहीं खेले थे, यदि ये फिट होंगे और खेलेंगे तो अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मिलेगी। प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। हालांकि ऑप्शन आपके लिए अच्छा है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए सिर्फ ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। बात करें शिखर धवन के बारे में, शिखर धवन आठ रन, सत्तर रन, पैंतीस रन, तैंतीस रन, तैंतालीस रन, कुछ मुकाबलों में स्टार्ट मिला है और कुछ मुकाबलों में इन्होंने बड़ा स्कोर भी कर कर दिया है। तो इंपॉर्टेंट चॉइस है, आप इन्हें अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी as a captain vice captain try कर सकते हो और ग्रैंड लीग में तीन से चार टीमें इनके साथ रोटेट करके चलिएगा। दोस्तों उसके बाद बात की जाए जॉनी बेयरस्टो, जॉनी बेयरस्टो को आप इस मुकाबले में ग्रैंड लीग की चार से पांच टीमों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, क्योंकि विकेट बल्लेबाजी के लिए अच्छी है दोस्तों और ऐसी विकेट को फॉरेनर बल्लेबाज पसंद करते हैं। हालांकि अभी तक एक भी मुकाबले में स्कोर नहीं किया है, लेकिन बहुत बड़े बल्लेबाज हैं। लियाम लिविंगस्टोन आपके लिए स्मॉल लीग के भी शानदार चॉइस हो जाते हैं as a captain vice captain. देखोगे साठ रन, फिर दो रन, फिर चौंसठ रन, विकेट नहीं मिला, साठ रन दो विकेट, तो इंपोर्टेंट प्लेयर हैं आपके लिए। स्मॉल लीग की शानदार कैप्टन वाइस कैप्टन है और स्मॉल लीग में आप इन्हें नहीं छोड़ सकते as a captain vice captain बनाने से। भले दोस्तों फेल हो लेकिन बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपके लिए जो एक से दो ओवर या तीन ओवर फेंक कर देते हैं ना, वहाँ पर विकेट मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं और बल्लेबाजी की अच्छी फॉर्म में है तो आपके लिए स्मॉल लीग की शानदार चॉइस हो। उसके साथ साथ दोस्तों ग्रैंड लीग में आप इन्हें तीन से चार टीमें रोटेशन में ट्राई कर सकते हो। जीतेश शर्मा को दोस्तों ठीक ठाक बल्लेबाजी इन्होंने की है, जितना मौका मिला है उतनी बल्लेबाजी की है। शाहरुख खान का यदि देखोगे तो स्टार्ट मिला है, उसके बड़े स्कोर में ये कन्वर्ट नहीं कर पाए। सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप शाहरुख खान को अवॉइड कर कर चल सकते हो। बात की जाए ओडियन स्मिथ के बारे में, ओडियन स्मिथ के बारे में बात करें, एक बड़ी एक बहुत बड़ी रेपुटेशन के साथ आए थे, लेकिन दोस्तों ये ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए। यदि पहले मुकाबले में निकाल दिया जाए पच्चीस रन, उसके बाद इन्होंने इतनी अच्छी बल्लेबाजी नहीं की है दोस्तों। बल्ले से ऐसा लगता ही नहीं कि एक बल्लेबाज हैं, हालांकि हिटिंग कर लेते हैं आड़ा तिरछा बल्ला घुमाकर, लेकिन लगता नहीं है। गेंदबाजी से भी विकेट नहीं निकाले, ये चार विकेट मिले ज़रूर थे लेकिन वो तुक्के में मिली थी। यदि आप मैच देखते होगे और ध्यान से थोड़ा एनालिसिस अपने आप से भी करते होगे तो समझ में आ जाएगा, नहीं करते कोई बात नहीं, हम आपके लिए बैठे हैं एनालिसिस करने के लिए। उसके बाद यदि देखोगे तो आप इन्हें सिर्फ ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में अवॉइड कर कर चल सकते हो। अर्शदीप सिंह दोस्तों लास्ट IPL जिनका इतना अच्छा था, ये IPL इतना ही इनका खराब जा रहा है। यदि ये पहले गेंदबाजी करती है इनकी टीम तो आप इन्हें अपनी ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज इन्हें आप अवॉइड कर कर चल सकते हो। वैभव अरोरा अरोरा ने भी ज़्यादा कुछ नहीं किया है। कंगीसो रबाडा और दोस्तों राहुल चाहर दोनों ही इंपॉर्टेंट गेंदबाज हैं इनकी ओर से, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों आपके लिए कंगीसो रबाडा डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे तो इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाते हैं। उसके अलावा राहुल चाहर मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे और एक शानदार गेंदबाज हैं। बात करें वैभव अरोरा शुरुआत में और अर्शदीप दोस्तों दो ओवर ये शुरुआत में करेंगे और एक ओवर अपना मिडल ओवर्स में और एक ओवर डेथ ओवर में करेंगे। एक गेंदबाजी का ऑर्डर आपके लिए मैंने बता दिया है। बॉलिंग ऑर्डर आपके लिए कोई नहीं बताएगा दोस्तों, याद रखिएगा बॉलिंग ऑर्डर सिर्फ हमारा ही चैनल आपके लिए बताता है। अब बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स, पृथ्वी शॉ। आप देखोगे दोस्तों पृथ्वी शॉ और डेविड वार्नर के लिए ये विकेट काफ़ी ज़्यादा सूट करने वाली है, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो as a captain vice captain इस वेन्यू पर दोस्तों, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। दोनों को ही पसंद है कि अच्छी बॉल बल्ले पे आए तो ऐसी ही विकेट है, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन अपने ग्रैंड लीग की तीन से चार टीमों में रोटेशन के साथ ट्राई कर सकते हो और स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर आ, इनके लास्ट मैच के बेलेन दोस्तों मिचेल मार्श वो खेलते हुए नजर नहीं आएंगे, उनके साथ चार पांच लोग और कोविड पॉजिटिव आए हैं, इसकी वजह से दोस्तों इनकी वेन्यू चेंज हुई थी, तो शायद शाहरुख खान खेलते हुए नजर आ जाएं और एक खेलेंगे तो आपके लिए यहीं बल्लेबाजी करेंगे। और दोस्तों आफ्टर टॉस बल्लेबाजी का क्रम और टीम न्यूज़ आएगी वो टेलीग्राम पर मिलेगी, प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद बात की जाए ऋषभ पंत, ऋषभ पंत को स्टार्ट मिला है लेकिन उसे एक बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। लास्ट मुकाबले में ही मौका था दोस्तों कि अच्छी एक तेज तर्रार इनिंग्स खेल कर देते और आप टीम को जीत जिता कर देते, लेकिन ऐसा नहीं कर पाए। स्टार्ट मिला है, हालांकि दोस्तों इनको हेडेक हो सकती है अंतर्राष्ट्रीय टीम में किससे, दिनेश कार्तिक से। डीके बहुत अच्छा खेल रहे हैं, आपको क्या लगता है वीडियो पर कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। उसके बाद रामन पॉवेल ने भी ज़्यादा कुछ नहीं किया, सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, लेकिन स्मॉल आप ऋषभ पंत को अपनी स्मॉल लीग की टीम में ट्राई कर सकते हो। ललित यादव दोस्तों इन्होंने विकेट निकाले हैं, एक विकेट एक विकेट यहाँ पर, फिर दोस्तों ज़्यादा गेंदबाजी नहीं की, लेकिन ये विकेट ऐसी नहीं है कि स्पिनर के लिए मदद मिले और ललित यादव आपके लिए ज़्यादा गेंदबाजी करते हुए नजर आए। दोस्तों यदि ललित यादव को आप चाहते हो तो एक से दो टीमों में, शायद एक आधा टीम में सिर्फ ग्रैंड लीग की में ट्राई करिएगा, स्मॉल लीग में तो बिल्कुल इनकी जगह नहीं बनती। अक्षर पटेल को आप ट्राई कर सकते हो यदि इनकी बल्लेबाजी आती है तो। गेंदबाजी से दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि स्पिनर को ज़्यादा यहाँ पर मदद ना मिले, हालांकि आपके लिए आफ्टर टॉस में विकेट बताऊंगा किस विकेट पर मुकाबला हो रहा है। तो दोस्तों आप टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अक्षर पटेल का देखोगे दस रन एक विकेट, बाईस रन आठ रन और दोस्तों अड़तीस रन। बल्लेबाजी इन्होंने ठीक ठाक की। अक्षर पटेल को चाहो तो आप ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं शार्दुल ठाकुर के बारे में। शार्दुल ठाकुर तो अब चेन्नई में खेलते थे, इनका रोल डिफाइन था दोस्तों, मिडिल ओवर्स में एक या दो ओवर करेंगे और दो ओवर डेथ ओवर में करेंगे। लेकिन यहाँ इनसे शुरुआत में भी गेंदबाजी कराई जा रही है। हालांकि पिछले कुछ एक दो मुकाबलों से इन्होंने अच्छा किया है, सत्रह रन एक विकेट, उनतीस रन दो विकेट, फिर एक विकेट। तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। दो ओवर ये शुरुआत में करते हुए नजर आ जाएंगे और दो ओवर लगभग डेथ ओवर में करने वाले हैं। अक्षर पटेल आपके लिए मिडिल ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे दोस्तों, ए डेथ ओवर में गेंदबाजी नहीं करेंगे। कुलदीप यादव अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, पर्पल कैप की पर्पल कैप की दोस्तों रेस में चल रहे हैं, तो कुलदीप यादव को आप बिल्कुल डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। एक विकेट, चार विकेट, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो जाते हैं। स्मॉल लीग में भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। ग्रैंड लीग की एक से दो टीम में दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर इन्हें बनाइएगा। उसके बाद बात की जाए खलील अहमद, खलील अहमद एक विकेट, तीन विकेट और दोस्तों फिर देखोगे दो दो विकेट, तो अच्छी गेंदबाजी खलील अहमद कर रहे हैं, तो ये भी आपके लिए शानदार चॉइस हो जाती है स्मॉल लीग की, तो डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। दोस्तों खलील अहमद एक या दो ओवर शुरुआत में करते हुए नजर आ जाएंगे, एक ओवर मिडिल ओवर्स में और एक या दो ओवर दोस्तों ये डेथ ओवर में कर सकते हैं। यदि शुरुआत में एक ओवर कम किया तो दो ओवर ये डेथ ओवर में जरूर करेंगे। मुस्तफिजुर दोस्तों इन्हों इनका कुछ खास नहीं रहा है। यदि पहला मुकाबला निकाल दिया जाए तीन विकेट का, उसके बाद इन्होंने इतनी अच्छी गेंदबाजी नहीं की। हालांकि डेथ ओवर स्पेशलिस्ट माने जाते हैं, काफ़ी सारे वेरिएशन हैं, लेकिन इनकी जगह कोई भी चेंजेस होगा तो आपके लिए मैं टेलीग्राम पर ज़रूर अपडेट कर दूंगा। प्लीज़ आप टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक ओवर शुरुआत में करेंगे, एक ओवर मिडिल ओवर्स में करेंगे और लगभग दो ओवर ये डेथ ओवर में करने वाले हैं। तो दोस्तों ये इन सभी का मैंने बॉलिंग ऑर्डर भी बता दिया और बैटिंग ऑर्डर, बैटिंग ऑर्डर आपके लिए सब बताते हैं, बॉलिंग ऑर्डर आपके लिए कोई नहीं बताता, इसलिए हमारा चैनल स्पेशल बताता है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बात करते हैं आप हमारे Dream11 team के बारे में। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन के बारे में चर्चा करेंगे तो ऋषभ पंत, जॉनी बेयरस्टो और जितेश शर्मा। जितेश शर्मा तो आपके लिए सिर्फ ग्रैंड लीग की चॉइस है, लेकिन यहाँ पर ऋषभ पंत और जॉनी बेयरस्टो ये दोनों आपके लिए शानदार चॉइस हैं। दोस्तों याद रखिएगा, आप Dream11 पर क्रेडिट इशू फेस करोगे। यदि आप क्रेडिट इशू फेस नहीं करना चाहते तो आप माई फैमिली में डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए राज वन टू थ्री कोड जरूर डालना है, इससे हमारी तरफ से सौ रुपये का कैश बोनस भी आपके लिए मिल जाएगा। साथ में ही बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन की। बल्लेबाजी सेक्शन के बारे में बात करें उससे पहले दोस्तों आज का क्वेश्चन, क्वेश्चन बड़ा सिंपल से है, कुछ नहीं करना आपके लिए ग्रैंड लीग की कैप्टन वाइस कैप्टन बताना है। जो ड्रीम टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन रहने वाले हैं वो कैप्टन वाइस कैप्टन बताना है और आपको सिंपली आप पाँच सौ रुपये का कैश जीत सकते हो आप अपने माई फेविलियन ऐप अकाउंट पर। यदि आप विन करते हो तो आपके लिए माई फेविलियन के डिपॉजिट अमाउंट में दोस्तों ऐड पाँच सौ रुपये कर दिए जाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर डेविड वार्नर। डेविड वार्नर को ट्राई कर सकते हो। यहाँ पर शिखर धवन, पृथ्वी शॉ, तीनों ही इंपोर्टेंट हैं। और दोस्तों यदि ये मयंक अग्रवाल खेलेंगे तो अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर ही मिलेगा। प्लीज़ टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस बहुत कुछ आपके लिए टेलीग्राम पर देखने को मिलता है। आपके लिए अग्रवाल हैं, सारा शाहरुख खान हैं और भी दोस्तों जो हैं आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है। स्मॉल लीग में दोस्तों आप इनको ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन में। बल्लेबाजी सेक्शन की बात कर ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पर लियाम लिविंगस्टोन आपके लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। और दोस्तों यहाँ पर अक्षर पटेल को आप एक रिस्क के साथ अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अक्षर पटेल को एक रिस्क के साथ अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज इतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। उसके बाद बात की जाए दोस्तों ओडियन स्मिथ, तो ये भी दोस्तों अक्षर पटेल जैसी ही चॉइस है। हालांकि ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हैं तो इनके विकेट लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यदि आप अक्षर पटेल को ट्राई करना चाहते हो तो इन्हें कर सकते हो, अदरवाइज आप ओडियन स्मिथ को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों डिपेंड आप पर करने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में, कुलदीप यादव, राहुल चाहर और कंगीस रबाडा, ये तीन तो बिल्कुल मैं डेफिनेटली ट्राई करूंगा। उसके बाद आपके पास ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पर शार्दुल ठाकुर का है, खलील अहमद का है और दोस्तों मुस्तफिजुर रहमान। यहाँ पर आप कैडेट इशू फेस करोगे, लेकिन माई फेविलियन पर दोस्तों आप कैडेट इशू फेस नहीं करने वाले हो। उसके बाद बात की जाए दोस्तों यहाँ पर वैभव अरोरा भी आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन हो जाते हैं और कैडेट मैनेजर है। जी हाँ दोस्तों, कैडेट मैनेजर हैं। नुंगड़ी एंगड़ी यदि खेलेंगे दोस्तों तो उसके बारे में अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर मैं करूंगा, क्योंकि नुंगड़ी एंगड़ी खेल सकते हैं किसकी जगह पर, ओडियन स्मिथ की जगह पर, तो उसके बारे में आपके लिए टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा। फिलहाल के स्थिति में वैभव अरोड़ा को लेकर चल रहा हूं। अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की। जैसा कि मैंने बताया लियाम स्टोन है, उसके अलावा धवन है और दोस्तों यहाँ पर डेविड वार्नर है और पृथ्वी शॉ है। ये कुछ ऑप्शन है आपके लिए कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, और जो फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन वो आपके लिए आफ्टर टॉस टेलीग्राम पर अपडेट कर ही देंगे। तो प्लीज़ आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।